Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अगर आप जो मैं रेमेडी आज आपको बता रही हूँ, अगर आप ये लगा लेते हैं तो आपके बाल बहुत ज़्यादा लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। बल्कि अगर आपके बाल डैमेज हो चुके हैं, बिल्कुल भी बढ़ नहीं रहे, उनकी ग्रोथ ग्रोथ रुक गई है, तो वो भी बहुत जल्दी इम्प्रूव होने लगेगी। धीरे धीरे आपकी ग्रोथ भी बहुत अच्छे से बढ़ने लगेगी, कई इंच बढ़ने लगेगी कि आपको कटवाने पड़ेंगे, इतने ज़्यादा आपके बाल बढ़ने लगेंगे। अगर आप इस रेमेडी को मेरे बताए हुए तरीके से अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल झड़ रहे हैं तो वो भी रुक जाएंगे। अगर बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है तो वो भी होने लगेगी। आपके बाल लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, बाउंसी हो जाएंगे और साथ साथ सिल्की शाइनी भी हो जाएंगे। बस आपको मेरे बताए हुए तरीके से इस रेमेडी को यूज़ करना है, पूरी वीडियो को पूरी देखना है ताकि आपको सब कुछ पता चले कि वीडियो में कैसे क्या अप्लाई करना है, क्या बनाना है, कैसे यूज़ करना है। तो वीडियो को पूरा देख देखिएगा। बस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आपका एक लाइक मिलता है तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो अच्छी लगती है, ताकि हम आगे आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो ला सकें। और अगर अच्छी लगे तो शेयर भी कीजिएगा। तो सबसे पहले हमारा जो इंग्रेडिएंट है इसमें चाय की पत्ती है। हम इसमें चाय की पत्ती को इस्तेमाल करने वाले हैं। आपने बहुत सी रेमेडी में देखा होगा कि चाय पत्ती को हम बालों में यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप बालों के साथ साथ अगर इस चाय पत्ती को फेस पे भी यूज़ करते हैं तो आपके फेस पे अच्छा सा एक ग्लो आने लगता है, चमक आने लगती है, आपकी जो स्किन है बहुत ज़्यादा ग्लोइंग ब्यूटीफुल होने लगती है। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन के साथ साथ ये आपके बालों को भी बहुत अच्छे से ग्रोथ देती है। आपके बाल झड़ रहे हो, डैमेज हो गए हो या बालों में कोई प्रॉब्लम हो गई है तो उसको रिपेयर करने का काम करती है चाय पत्ती। चाय पत्ती आपके बालों पे अगर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो उसको भी ठीक करने का काम करती है। वाइट हेयर हो रहा है तो उसको भी ब्लैक करने का का काम करती है। आपने देखा होगा कि चाय पत्ती जो है हम अपने जब हम मेहंदी का पैक बनाते हैं तो चाय पत्ती का पानी हम उसमें डालते हैं। चाय पत्ती इतनी अच्छी होती है हमारे बालों के लिए। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाय पत्ती का पानी तैयार करना है। तो हम एक से डेढ़ गिलास पानी ले लेंगे और इस पानी में हमें डालनी है एक से डेढ़ चम्मच चाय पत्ती और इसको करना है बॉयल। बॉयल करने के बाद क्या होगा, जो चाय पत्ती है, चाय पत्ती के जितने भी बहुत अच्छे गुण होते हैं जो वो सारे हमारे इस पानी के अंदर आ जाएंगे और उसके इस पानी को यूज़ करने से हमारे जो बेनिफिट है सारे चाय पत्ती के हमें मिलने लगे। तो हमें क्या करना है, डेढ़ चम्मच चाय पत्ती इसमें डालकर इसको करना है बॉयल अच्छे से। चाय पत्ती में कैफीन होता है जो हमारे बालों में ग्रे हेयर की प्रॉब्लम हो रही है या वाइट हेयर की प्रॉब्लम हो रही है तो उसको दूर करने में हेल्प करता है। और चाय पत्ती में जैसे हमारे बालों में सर में खुजली हो जाती है, स्कैल्प में डैंड्रफ हो जाता है, ईचिंग होती है बहुत ज़्यादा स्कैल्प में, बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे होते हैं, तो चाय पत्ती को अगर हम यूज़ करते हैं तो हमारे बाल बिल्कुल अच्छे होने लगते हैं। बालों में जो भी प्रॉब्लम हो रही हो उसको दूर करती है। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर जो हमारे जड़ों में, स्कैल्प में जाकर हमारे जड़ों को बहुत ज़्यादा मजबूत करने का काम करती है और जो भी प्रॉब्लम हो रही है उसको भी दूर करने का काम करती है। आजकल इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है बालों में कि लड़कियों के भी बाल इतने ज़्यादा झड़ने लगे हैं, लड़कों में भी गंजेपन की शिकायत होने लगी है, लेकिन सभी चाहते हैं कि हमारे बाल बहुत अच्छे हों। तो अगर हम इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं तो हमारे बाल बहुत अच्छे होने लगे हैं, गंजेपन की जो शिकायत है वो भी दूर होने लगेगी। ये हमारे बालों को बहुत अच्छा बनाने में हेल्प करेगा। आपने देखा ही होगा कि हम बहुत से हिना पैक या हेयर पैक बनाते हैं तो हम ज़्यादातर चाय पत्ती का यूज़ करते हैं, चाय पत्ती के पानी का यूज़ करते हैं, क्योंकि ये हमारे बालों की जड़ों में जाकर बहुत अच्छे से बालों की जड़ों को मजबूत करता है और वाइट हेयर या ग्रे हेयर की प्रॉब्लम होती है उसको भी दूर करने में बहुत हेल्प करता है। और चाय पत्ती में मेलानिन और कैरेटिन होता है जो हमारे बालों को स्मूथ सिल्की शाइनी बनाने में हेल्प करता है, जड़ों को मजबूत करता है। अगर बाल झड़ रहे हो तो उसको भी रोकता है और गंजेपन की अगर शिकायत होती है उसको उसको भी दूर करता है। लेकिन ये नेचुरल चीज़ें तो धीरे धीरे असर करती है, तो आप ये मत सोचिएगा कि हम यूज़ कर रहे हैं, हमने एक बार यूज़ कर लिया, दो बार यूज़ कर लिया और अगर आ, आपके बालों में लेकिन कोई असर नहीं हो रहा तो ऐसा मत सोचिएगा। आपको इसको रेगुलरली यूज़ करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, तभी जाकर आपके बालों में इसका असर होगा, क्योंकि इसमें कोई केमिकल नहीं होता है, ये नेचुरल चीज़ें होती हैं, इससे कोई भी हार्म नहीं होता है। इसको वीक में आप दो बार अगर यूज़ करते हैं तो आपके बाल सिल्की शाइनी हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे। आपके बालों में जो भी समस्या है, बालों से जुड़ी हुई जो भी प्रॉब्लम है वो भी आपकी दूर होने लगेगी। आपके बाल इतने अच्छे होने लग जाएंगे धीरे धीरे कि आप खुद कहेंगे कितने अच्छे हो गए, स्मूथ सिल्की शाइनी आपके बाल हो जाएंगे। इस रेमेडी को आपको रेगुलरली यूज़ करना है, हफ्ते में दो बार इसको ज़रूर यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, चाय पत्ती का पानी रेडी हो चुका है। अब क्या करना है, इस चाय पत्ती के पानी में हमें shampoo डालना है। फ्रेंड्स, आप जो भी shampoo यूज़ करते हैं आप वो shampoo यूज़ कर सकते हैं। इस पानी को ठंडा होने के बाद इसमें shampoo डालना है और shampoo को डालने के बाद आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से इसमें झाग हो जाने चाहिए। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके बाल बहुत अच्छे से झड़ने, जो बाल झड़ रहे हैं वो भी रिपेयर होने शुरू हो जाएंगे, बाल झड़ने बंद हो जाएंगे और धीरे धीरे लॉन्ग होने लग जाएंगे आपके बाल। अगर इस नेचुरल shampoo से अगर आप सिर धोते हैं तो आपके बालों में एक अलग ही शाइन आने लगेगी, बालों में जो भी प्रॉब्लम है वो दूर होने लगेगी। हम क्या करते हैं, मोस्टली से जाते हैं बाथरूम में, shampoo लेते हैं और सर धो लेते हैं। वो डायरेक्ट अगर हमारे स्कैल्प पे लगता है तो भी हमारे बालों को थोड़ी प्रॉब्लम देने का दे सकता है, क्योंकि ज़्यादा shampoo यूज़ करने से हमारे बालों के जो स्कैल्प है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, जिससे डैंड्रफ की प्रॉब्लम होने लगती है। बालों में, बालों की जड़ों में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है, जिससे ईचिंग की प्रॉब्लम भी होने लगती है। लेकिन अगर हम इस तरह से shampoo को यूज़ करते हैं, अच्छे से इसको shampoo को अपने बालों पे डालना है और अच्छे से मसाज करनी है स्कैल्प की, ताकि जि-, जितनी भी हमारी shampoo जो हमने बनाया है इसकी जो गुड प्रॉपर्टी है वो हमारे बालों में, स्कैल्प में अच्छे से चली जाए और हमारे स्कैल्प में जो प्रॉब्लम हो रखी है या ड्राइनेस की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी और धीरे-धीरे हमारे बालों में शाइन देने का काम करेगा, सिल्की हमारे बालों को बनाएगा। आप खुद यूज़ करेंगे तो आप खुद देखिएगा कितने अच्छे बाल होते चले जाएंगे हमारे। आपको पता ही है समर है और समर में हम सर धो के निकलते नहीं है कि हमारे बालों में पसीना आना स्टार्ट हो जाता है, जिससे हमारे स्कैल्प जो है चिपचिपा हो जाता है और बहुत जल्दी गंदा हो जाता है, इचिंग हो जाती है, बहुत ज़्यादा चिपचिपापन आ जाता है बालों में। तो इस तरह से हमें shampoo हफ्ते में तीन बार ज़रूर करना चाहिए, समर में तो स्पेशली, और दो बार तो इससे अगर आप इस रेमेडी से यूज़ करते हैं, इस रेमेडी को यूज़ करते हैं, दो बार अपने shampoo इस तरह से यूज़ करते हैं तो आपके बालों में कोई ड्राइनेस नहीं आएगी और साथ साथ आपके बाल स्कैल्प बहुत अच्छा हेल्दी हो जाएगा। इस रेमेडी का रेगुलर यूज़ करने से आपके बालों की सभी परेशानियां दूर होंगी। जैसे मैंने बताया, आप इसी तरह से इसको यूज़ कीजिए और आप खुद देखिएगा कि आपके बाल धीरे-धीरे कितने अच्छे होते चले गए हैं। इसमें कोई केमिकल नहीं है कि जिस केमिकल की वजह से आपके बाल झड़ेंगे, टूटने लगेंगे या बालों में कोई प्रॉब्लम हो जाएगी। ये नेचुरल रेमेडी है, आपके बालों को बहुत ही अच्छे से सिल्की शाइनी बनाएगी, आपके बालों को लॉन्ग स्ट्रॉन्ग बनाएगी, आपके बालों में झड़ने की प्रॉब्लम है उसको भी दूर करेगी। आपको क्या करना है, इस रेमेडी को अपने बालों में अच्छे से लगाना है, पूरे स्कैल्प पे और पूरे नीचे तक जितने आपके बालों की लेंथ है उसके एंड्स तक लगाना है, क्योंकि हमारे बालों के जो एंड्स है वो भी बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। आपको ऊपर से लेकर नीचे तक पूरे अच्छे से लगाना है और उसके बाद आपको वॉश कर लेना है अच्छे से मसाज करने के बाद। और आप इसको रेगुलरली यूज़ कीजिए और आप खुद देखिएगा कि आपके बालों में झड़ने की अगर प्रॉब्लम है वो दूर हो गई है, बाल ड्राई हो रखे हैं तो वो भी दूर हो गई है, एकदम सिल्की बाल आपके हो जाएंगे, सॉफ्ट शाइनी आपके बालों में शाइन आ जाएगी, ऐड हो जाएगी बालों में, बहुत अच्छे से बाल आपके हो जाएंगे, झड़ने की प्रॉब्लम दूर होगी और लॉन्ग भी होने लगेंगे आपके बाल। अगर आपके बाल वाइट होने लगे हैं तो वाइट भी नहीं होएंगे, धीरे धीरे वो ब्लैक होने स्टार्ट हो जाएंगे। ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो वो भी रिकवर होने लगेगी, आपकी ग्रे हेयर की प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। और गंजपन की अगर शिकायत हो रही है तो वो भी आपके बालों में ठीक हो जाएगी, आपके छोटे छोटे बेबी हेयर आने स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन आपको इस रेमेडी को अच्छे से यूज़ करना होगा, रेगुलरली यूज़ करना होगा। ऐसा नहीं है कि आप यूज़ कर रहे हैं एक दो बार यूज़ करके और फिर छोड़ देंगे, तो ऐसे आपको कोई रिजल्ट नहीं मिलने वाला, कोई बेनिफिट नहीं होगा इसका। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो भी मैंने बताया इसी तरह से आप यूज़ कीजिएगा, इसी तरह से आप अप्लाई कीजिएगा जिस तरह से मैंने बताया है, तो आप खुद देखिएगा आपके बालों में कितनी अच्छी शाइनिंग आने लगी है, आपके बाल बाउंसी हो गए हैं, सिल्की शाइनी हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं और लॉन्ग होने लगे हैं, आपके बाल झड़ने की जो प्रॉब्लम थी वो भी दूर होने लगी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।